फ्रेंड्स गुड इवनिंग मैं सचिन कुमार शर्मा आज आपके सामने एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिसका नाम है how to drive safely in fog. जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, सर्दियाँ आते ही कोहरे की वजह से दुर्घटनाएँ की खबरें बहुत आती हैं। कोहरे में ड्राइविंग करना किसी चुनौती से कम नहीं होता। ऐसे में आपकी सुरक्षा का ध्यान रखते हुए मैं आज आपके सामने कुछ टिप्स लेके आया हूँ, जिससे कोहरे में ड्राइविंग करना आपके लिए आसान हो जाएगा। और ठंड की शुरुआत हो चुकी है तो इस समय सबसे ज़्यादा परेशानी घने कोहरे में ड्राइविंग करते वक्त आती है। यही वजह है कि सर्दियों में रोड एक्सीडेंट्स के मामले बढ़ जाते हैं। कोहरे से, कोहरे की वजह से कुछ दिखाई नहीं देता, जिससे ड्राइविंग करने में काफ़ी परेशानी आती है और ज़रा सी लापरवाही के कारण हम किसी दुर्घटना का शिकार हो सकते हैं। आज मैं आपके सामने कुछ टिप्स लेके आया हूँ, जिसको क्या फॉलो करके आप घने कोहरे में आप अपनी सेफ़ ड्राइविंग कर सकते हैं। सबसे पहले हमारा जो टिप्स है वो है कि मिनिमाइज डिस्ट्रैक्शन। जितना हो सके अपनी ड्राइविंग पे फोकस रखें, अपने स्टीयरिंग पे फोकस रखें, अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट ना होने दें, अपना फ़ोन बिल्कुल भी यूज़ ना करें वाइल हैवी dense fog. हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों को आदत होती है कि ड्राइविंग करते समय समय अपने मोबाइल फ़ोन फ़ोन का यूज़ करना, व्हाट्सएप मैसेज चेक करना, फ़ोन अटेंड करना। तो वाइल हैवी dense fog आप ये बिल्कुल भी ना करें। नेक्स्ट, उसके बाद डिस्ट्रैक्शन का एक कारण हो सकता है कि आप अपना स्टीयरिंग कंट्रोल, जो कि गाड़ी के अंदर स्टीयरिंग कंट्रोल या टच पैनल बोर्ड होता है, आप उसमें बार बार उसको यूज़ करते हैं म्यूज़िक सुनने के लिए, तो उसका भी कम से कम यूज़ करें। और तीसरा हमारा आ गया हमारी खाने की आदत, हमारी हैबिट्स। कोई बर्गर, कोई कोल्ड ड्रिंक, कुछ भी हम पीते हैं वाइल ड्राइविंग, तो वो भी एक हमारे माइंड को डिस्ट्रैक्ट कर सकता है और हमारा ध्यान अपने स्टीयरिंग से हटा सकता है। नेक्स्ट हमारा जो जो टिप्स है वो है reduce your speed. Safe driving के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप अपने वाहन की गति को हमेशा कम रखें। आपकी कार की स्पीड कम होगी तो आप अचानक आने वाले किसी भी वाहन, व्यक्ति या पशु के के आने का पर आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने वाहन को, लेकिन तेज़ स्पीड में आप वाहन को कंट्रोल नहीं कर सकते। नेक्स्ट हमारा जो स्टेप है वो है रोल डाउन your window.
सर्दियों में लोग अक्सर ठंड से बचने के लिए अपनी कार की विंडो को पूरा बंद कर लेते हैं, लेकिन ऐसा करना आपको मुसीबत में डाल सकता है। कार की विंडो पूरी तरह बंद करने से शीशे पर फॉग जम जाता है। इतना ही नहीं नहीं सड़क पर आने जाने वाले वाहन की आवाज़ भी नहीं आती, जिसमें कि कुछ इमरजेंसी व्हीकल्स जैसे एंबुलेंस का भी हम आवाज़ नहीं सुन पाते। ऐसे में रोड पर चलते समय वक्त आप अपनी खिड़की को हमेशा खुला रखें, थोड़ा खुला रखें लेकिन खुला रखें, जिससे कि आप सड़क पर आने जाने वाले वाहनों का आवाज़ सुन सकते हैं। नेक्स्ट अप हमारा हमारा आ गया use road side reflector as a guide. जो रोड पर कुछ रिफ्लेक्टर्स या हम कह सकते हैं कि कुछ पट्टियाँ लगाई होती हैं, जैसे वाइट पट्टी और येलो पट्टी, तो उसको भी हम एज अ गाइड यूज़ कर सकते हैं वाइल ड्राइविंग। हमेशा उसको हमेशा पार भी ना करें और उसके बिल्कुल पास पास से चलें, तो एज अ गाइड उसको यूज़ कर सकते हैं। आजकल बहुत सारी बड़ी बड़ी एक्स गाड़ीज़ आ गई हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण रहता है कि उसमें एक क्रूज़ कंट्रोल होता है। तो फिफ्थ स्टेप हमारा यही है कि turn off your cruise control, हमेशा अपने क्रूज़ कंट्रोल को बंद ही रखें ड्यूरिंग फॉगी सीज़न। इसमें क्या होता है कि आपका सारा फॉग आपके शीशे के ऊपर जम जाता है, वो भी आपको एक डिस्ट्रैक्ट कर सकता है, आपको आपका विज़न जो आपका विजिबिलिटी को कम कर सकता है। तो आपको हमेशा अपना क्रूज़ कंट्रोल बंद रखना है और हमेशा use windshield windshield wipers and defoggers. हमेशा अपना विंडशील्ड को चला के रखें जिसके कि आपका विज़न क्लियर हो सके, शीशे पे जमा हुआ बूंदें पानी साफ़ हो सके टाइम से टाइम। और drive with low beams and fog lights, हमेशा लो बीम और फॉग लाइट्स का यूज़ ही करें। उससे क्या होगा कि मैक्सिमम बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अगर आप ड्राइव करते वक्त हेडलाइट को हाई बीम मोड पर रखते हैं तो ये तरीका बिल्कुल गलत है। ऐसा करने से कोहरे की लाइट का रिफ्लेक्शन आपकी आँखों में पड़ेगा और आपको ड्राइविंग में परेशानी हो सकती है। इससे बचने के लिए हमेशा वाहन की लो बीम लाइट यूज़ करें और फॉग लाइट का यूज़ करें। <coughs> इससे कोहरे में आपको सामने से आने वाले वाहन पर नज़र रहेगी और साफ दिखाई देगा। और कोहरे में ड्राइविंग करते वक्त आपको समय समय पर वाइपर का इस्तेमाल भी करना चाहिए। इससे शीशे पर जमा हुआ ओस बूंदें साफ हो सक हो जाती हैं और आपको साफ दिखाई देता है।
और ज़्यादा कोहरे होने पर गाड़ी चलाते वक्त सड़कों के किनारे बने दिशा निर्देश वाली पट्टियाँ को ध्यान में रखें, इससे आपकी काफ़ी हद तक मदद मिलेगी। आप इन पट्टियों को ध्यान में रखें सड़क पर चलते समय। और हमेशा आप अपनी से नेक्स्ट जो गाड़ी है उस पर ध्यान रखें। Increase increase your following distance from the other cars. अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो दूसरी गाड़ी जो आपके है उसको बिल्कुल टेल गेटिंग मत करें। आने वाले ऑब्स्टेकल्स का भी ध्यान रखें। कोई अचानक अगर कोई अगले आने वाली जो आपके साम, आपके सामने जो गाड़ी चल रही है अगर वो ब्रेक मारती है तो आपको इतना डिस्टेंस मेंटेन करना है कि आप अपना गाड़ी को कंट्रोल कर सकें। और जितना हो सके उतना रिफ्लेक्टर्स, जैसे आजकल रेडियम टेप्स आती हैं तो रिफ्लेक्टर वाली, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं अपने व्हीकल्स के ऊपर। और कुछ लाइट्स बड़े बड़े हैवी ट्रक्स यूज़ करते हैं तो वो भी बहुत सही रहता है ड्यूरिंग फॉगी सीज़न में। और नेक्स्ट हमारा आ गया, हमेशा अवेयर रहें जो एनिमल्स जो रोड पे चलते हैं, हमारे जानवर जो पशु होते हैं वो भी जानवरों भी रोड पे रहते हैं, तो उनका भी हमेशा ध्यान रखें। स्पेशली जैसे हमारे हिली एरिया में या फॉरेस्ट एरिया में डियर डियर होते हैं या कोई काउ होती है, कुछ भी होता है, तो उसमें भी आप ध्यान रखें कि लो विजिबिलिटी में आपको लो स्पीड रखेंगे तो आप हमेशा आपको गाड़ी कंट्रोल कर पाएंगे। और अगर फॉग बहुत ज़्यादा है, अगर फॉग बहुत ज़्यादा है तो आपको बिल्कुल भी अपनी गाड़ी को यूज़ नहीं करना है। आप अपने अपने सिग्नल ऑन करके, जैसे राइट टर्न या लेफ़्ट टर्न लेके आप अपनी गाड़ी को साइड पे लगा के अपनी हैज़ार्ड लाइट ऑन कर सकते हैं और वेट करें कि कोहरा कम हो और फिर चलें। और हैवी ट्रैफिक में तो बिल्कुल भी ना चलें। हैवी ट्रैफिक में क्या होगा, लो विजिबिलिटी रहेगी। हैवी dense fog में क्या होता है, लो विजिबिलिटी हो जाती है, विजिबिलिटी बिल्कुल कम हो जाती है और हमें रोड भी साफ से नहीं दिखाई देती, तो उस चीज़ से भी बच के रहें। और जैसे कि मैंने कुछ बताया, कुछ और टिप्स हैं जैसे कि ओवरटेक करने से बचें, अपनी लेन में ही चलें, वाहन धीरे चलाएं, हेडलाइट लो बीम पे रखें, डिफॉगर ऑन रखें और हीटर का प्रयोग करें, हीटर ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। तो ये कुछ पॉइंट हैं जिसमें भी आप अपनी ड्राइविंग सेफली कर सकते हैं। Thank you very much for सुनने के लिए।